अमित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel exam tarkash में। आज हम लोग साइंस का चैप्टर मेटल, नॉन मेटल और एलॉयज़ को लेकर आपके साथ जुड़े हुए हैं, तो सभी लोग मेरे साथ लाइव आ जाइए। बिना देर के अपने सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। आपके स्क्रीन पे पहला ही क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा जिंक का एक अयस्क है? कौन सा जिंक का एक अयस्क है ये पूछा गया है। स्पेलेराइट, बोरेनाइट, स्फटिक, चाकोसाइट। तो पूछा जा रहा है कि जिंक का कौन सा अयस्क है ये आपसे पूछा गया है। तो जिंक का कौन सा अयस्क है, तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है मोनोजाइट रेत। अगला क्वेश्चन है मोनोजाइट रेत से निकला थोरियम चट्टानों के विघटन से निर्मित है। कह रहा है कि मोनोजाइट रेत से थोरियम निकलता है, ये किस चट्टानों से निर्मित है? डिबोनी से, कैम्ब्रियन से, कार्बन प्रद से या प्री कैम्बियन से। तो मोनोजाइट रेत से निकला जो थोरियम होता है वो चट्टानों के प्री कैम्बियन से निकला है। किससे निकलता होता है? प्री कैम्बियन से निकला होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, उच्च शुद्धता का क्वेश्चन है कि उच्च शुद्धता का जर्मेनियम द्वारा प्राप्त किया जाता है। उच्च शुद्धता का जर्मेनियम किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है ये पूछा गया है। वाष्पचरण परिशोधन, क्षेत्र परिशोधन, द्रवीकरण या इलेक्ट्रोलाइट परिशोधन। तो किसके द्वारा ये प्राप्त किया जाता है ये पूछा गया है। तो उच्च शुद्धता का जो जर्मेनियम होता है ये द्रवीकरण द्वारा प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। और जर्मेनियम क्या है? तो ये अर्धचालक होता है। जर्मेनियम क्या होता है? ये अर्धचालक होता है जो कि उपधातु की श्रेणी में आता है। किसकी श्रेणी में आता है? उपधातु की श्रेणी में भी आता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है बोरान सिलिकॉन, बोरान, सिलिकॉन और जर्मेनियम जैसे तत्वों को क्या कहा जाता है? बोरान, सिलिकॉन और जर्मेनियम जैसे तत्वों को क्या कहा जाता है? लैंथेनाइड, उपधातु, एक्टिनाइड या क्षार धातु। तो जो जर्मेनियम हो गया, बोरान हो गया, सिलिकॉन हो गया, ये सभी क्या होते हैं? ये अर्धचालक होते हैं। क्या होते हैं? अर्धचालक होते हैं। ठीक है, ये सभी अर्धचालक होते हैं। और ये किस में आते हैं? तो ये सभी जो है ये उपधातु में यूज किए जाते हैं, उप उपधातु की कैटेगरी में आते हैं। और किसके लिए यूज किए जाते हैं? तो चिप बनाने के लिए। किसके लिए? चिप और इलेक्ट्रॉनिक जो डिवाइसेस होते हैं उसमें इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक अधातु है? निम्नलिखित में से कौन एक अधातु है जो सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में रहती है? सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में कौन रहती है? क्लोरीन, हीलियम, फास्फोरस, ब्रोमीन। ठीक है, तो एकमात्र धातु जो है वो ब्रोमीन है, जो कमरे के ताप पे किस अवस्था में रहती है? द्रव अवस्था में रहती है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? डी वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि मिश्र धातु, ठीक है, मिश्र धातु रोज सोने में सोने के अलावा और कौन सी धातु शामिल होती है? रोज सोने में सोने के अलावा कौन सी धातु शामिल होती है ये आपको बताना है। प्लेटिनम है, चांदी है, क्रोमियम है, तांबा है। तो कौन सी धातु उसमें होती है? तो याद रखिएगा उसमें तांबा यूज किया जाता है। क्या यूज किया जाता है? तांबा यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? डी वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है डॉट डॉट युक्त, डॉट डॉट युक्त धातु को संलय कहा जाता है, यानी किससे उसे संलय कहा जाता है ये बताना है आपको। पारा को, निकिल को, चांदी को कि कोबाल्ट को। तो जो संलय धातु होता है उसे हम क्या, उसमें क्या मिलाते हैं? पारा मिला देंगे तो उसे हम संलय धातु कहते हैं। संलय का मतलब होता है जुड़ा हुआ धातु। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन अगर हम लोग देखें तो अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से।
अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु, निम्नलिखित में से कौन सी धातु अभिक्रिया श्रृंखला के, अभिक्रिया श्रृंखला के शीर्ष से संबंधित नहीं है? यानी अभिक्रिया श्रृंखला श्रृंखला के शीर्ष पे कौन सी धातु नहीं आती है, ये आपको बताना है। लेड है, सोडियम है, एल्युमिनियम है, मैग्नीशियम है। तो कौन सी धातु जो होती है अभिक्रिया श्रृंखला के शीर्ष से शीर्ष पे नहीं होती है, तो ये ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? लेड। लेड ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी धातु कमरे के ताप पर तरल होती है? तो कमरे के ताप पर तरल कौन सी होती है? सल्फर, आयोडीन, ब्रोमीन, कार्बन। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा कि जो ब्रोमीन धातु है वो कमरे के ताप पे किस अवस्था में होती है? तरल अवस्था में होती है। नेक्स्ट देखते हैं, कॉपर के किस मिश्र धातु में जिंक होता है? ठीक है, जिंक नहीं होता है, सॉरी, कॉपर के किस मिश्र धातु में जिंक नहीं होता है? पीतल में, जर्मन सिल्वर में, बेल धातु में, गन मेटल में। तो किसमें जिंक नहीं होता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, बेल धातु जो होती है इसमें जिंक नहीं होता है। नेक्स्ट बात करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, फास्फोरस का कौन सा अयस्क नहीं है? ठीक है, फास्फोरस का अयस्क कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। फास्फोराइट, फ्लूरोपायराइट, क्लोरापाटाइट या ग्रेनाइट। तो निम्न में से फास्फोरस का कौन सा अयस्क नहीं है? तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो ग्रेनाइट है वो फास्फोरस का अयस्क नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए, 24 कैरेट सोने को कठोर बनाने के लिए या तो डॉट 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 या तांबे के साथ मिश्रित किया जाता है। कह रहा है कि या तो तांबा उसमें मिलाया जाता है या फिर क्या मिलाया जाता है जो आभूषण बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो जो 24 कैरेट का गोल्ड होता है, क्योंकि गोल्ड जो होता है उसका कोई निश्चित स्ट्रक्चर नहीं होता है, उसका कोई निश्चित स्ट्रक्चर नहीं होता है, उसमें बहुत ज़्यादा मतलब वो मैलिएबल टाइप का होता है, इतना ज़्यादा मैलिएबल रहेगा उसको, उसको एक आकार नहीं दे सकते हैं। तो आकार देने के लिए उसमें क्या होता है, उसमें क्या मिलाया जाता है, या तो तांबा मिलाया जाता है और तांबा की जगह और क्या मिला सकते हैं, शीशा है, चांदी है, जस्ता है, टीन है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसमें? चांदी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चांदी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोना और तांबा और डॉट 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 बैगनी प्रकाश को अवशोषित करते हैं, पीले प्रकाश को छोड़ते हैं। तो किस किस प्रकाश को अवशोषित करते हैं? बैगनी प्रकाश को अवशोषित करते हैं और पीले प्रकाश को छोड़ते हैं, लाल को, नारंगी को, नीले को या हरे को। तो पूछ रहा है कि बैगनी के अलावा कौन सा कलर वो अवशोषित करता है? तो बैगनी के अलावा वो नीला रंग भी क्या करता है? अवशोषित करता है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता धातुओं द्वारा नहीं दिखाई जाती है? तो धातुओं द्वारा कौन सी विशेषता नहीं दिखाई जाती है? ऑप्शन नीरस दिखती है, इनमें कोई आकृति निर्मित की जा सकती है, इससे तार निर्मित किया जा सकता है, उष्मा का प्रवाह करती है। तो कौन सी धातु की विशेषता नहीं है ये बताना है। तो धातुएं जो होती हैं वो नीरस दिखाई देती हैं, नीरस नहीं होती हैं बल्कि वो क्या होती हैं? चमकदार होती हैं। धातुएं कैसी होती हैं? चमकदार होती हैं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ए वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक प्रतिक्रियाशील धातु है? कौन सी धातु सबसे ज्यादा अभिक्रियाशील है? कॉपर है, कैल्शियम है, आयरन है कि जिंक है? तो सबसे ज्यादा अभिक्रियाशील होता है वो क्या होता है? वो कैल्शियम होता है। और अधिकतर ये सब अपघटन, अपघटनीय अभिक्रिया में कैल्शियम जो होता है वो सबसे ज्यादा तीव्र तेजी से प्रतिक्रियाशील या अभिक्रियाशील धातु होती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? बी वाला आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, लोहा जिस तापमान पर पिघल जाता है वह कितना होता है? लोहा किस तापमान पर पिघलता है? तो लोहा जो है वो पंद्रह सौ अड़सठ डिग्री सेल्सियस, सोलह सौ तिरासी डिग्री सेल्सियस, पंद्रह सौ तिरासी डिग्री सेल्सियस या सोलह सौ अड़तीस डिग्री सेल्सियस। तो लोहा किस तापमान पर पिघलता है? तो याद रखिएगा पंद्रह सौ अड़तीस डिग्री सेल्सियस पे लोहा क्या होता है? पिघल जाता है। नेक्स्ट देखिए, लोहा लगभग डिग्री सेल्सियस पर उबल जाता है। किस डिग्री सेल्सियस पे वो उबलता है ये आपको बताना है। इकतीस सौ बयासी, इक्कीस सौ इक्यासी, अट्ठाईस सौ इकसठ या अड़तीस सौ इकसठ। तो किस तापमान पर जो लोहा है वो पिघल जाता है या सॉरी उबल जाता है ये बताना है। किस पे से उबलने लगता है? तो ये अट्ठाईस सौ इकसठ डिग्री सेल्सियस पे लोहा क्या होता है? उबलने लगता है। नेक्स्ट, वाटर हीटर में प्रयुक्त होने वाली कुंडली को बनाने के लिए किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? वाटर हीटर जिससे हम लोग पानी गर्म करते हैं उसमें किस चीज का प्रयोग किया जाता है ये आपको बताना है। तांबा का, नाइक्रोम का, एल्युमिनियम और तांबा का मिश्रण का, लोहा और इस्पात का मिश्रण का। तो जो हीटर होता है उस हीटर में हम नाइक्रोम का तार यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? नाइक्रोम का। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं, पीतल किसका मिश्रण होता है? पीतल किसका मिश्रण होता है ये आपको बताना है। पीतल किसका मिश्रण होता है? जस्ता और लोहे का, शीशा और तांबे का, लोहा और शीशा का, तांबा और जस्ता का। तो जो पीतल होता है, पीतल क्या है? ये एक मिश्र धातु है। पीतल क्या है? एक मिश्र धातु होती है। और मिश्र धातु क्या होता है? दो या दो से अधिक धातुओं से जो मिलकर बना होता है उसे हम क्या कहते हैं? मिश्र धातु कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। तांबा और जस्ता का जो पीतल है वही कॉम्बिनेशन होता है, यानी पीतल का कॉम्बिनेशन जो है वो तांबा और जस्ता को मिलाकर क्या बनता है? पीतल बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, धातुओं को सॉरी धातुओं के अभिक्रियाशीलता के घटते क्रम में व्यवस्थित करना है। घटते क्रम में सबसे पहले लोहा, फिर सोडियम, फिर चांदी, फिर सोना। सोडियम, चांदी, लोहा, सोना, सोना, चांदी, लोहा, सोडियम, या सोडियम, लोहा, चांदी, सोना। किस घटते हुए क्रम में अगर इसको व्यवस्थित किया जाए तो सबसे अभिक्रियाशील जो है वो सोडियम है, उसके बाद कौन है? लोहा है, फिर क्या है? चांदी है, और लास्ट में क्या है? सोना है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी वाला आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन एक धातु है? कौन एक धातु है? सल्फर, आयोडीन, लोहा, कार्बन। तो देखिए सल्फर, आयोडीन और कार्बन ये तीनों जो है वो अधातु हैं। ये तीनों क्या हैं? अधातु हैं। धातु क्या है? तो धातु इसमें जो है वो लोहा है। लोहा Fe होता है, परमाणु क्रमांक कितना होता है? 26 होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, किस धातु को पहले वॉल फ्रेम कहा जाता था? वॉल फ्रेम किसको कहा जाता था? टंगस्टन को, मॉलिब्डेनम को, जस्ता को कि रेडियम को? तो किस धातु को वॉल फ्रेम कहा जाता था? तो वॉल फ्रेम जो है वो टंगस्टन का नाम था। किसका नाम था? टंगस्टन का। और इसका गलनांक, इसका गलनांक सबसे ज्यादा होता है। क्या होता है? सबसे ज्यादा। इसका जो गलनांक होता है वो सबसे ज्यादा होता है और बल्ब में यूज होता है, ठीक, फिलामेंट के लिए, फिलामेंट के लिए यूज होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ए वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, स्टेनलेस स्टील के निर्माण में निम्न में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता है? स्टेनलेस स्टील जो होता है जिसमें मूर्छा नहीं पकड़ता है, वो उसमें किसका हम यूज नहीं करते हैं ये आपको बताना है। तो देखिए कार्बन है, सल्फर है, निकिल है, क्रोमियम है। तो स्टेनलेस स्टील में कार्बन होता है, निकिल होता है, क्रोमियम होता है। क्या चीज नहीं होता है? तो वो होता है सल्फर। सल्फर स्टेनलेस स्टील बनाने में यूज नहीं किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, टेलोनाइट, कोबाल्ट और डॉट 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 का एक संयोजन है। टेलोनाइट कोबाल्ट किसका संयोजन है? क्रोमियम का, जस्ता का, तांबा का कि लोहा का? तो टेलोनाइट कोबाल्ट जो है वो क्रोमियम का संयोजन होता है। किसका संयोजन होता है? क्रोमियम का। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं, शुद्ध रूप से निम्न में से किस धातु का गलनांक सबसे अधिक होता है? किसका गलनांक सबसे अधिक होता है ये बताना है आपको। टंगस्टन है, तांबा है, प्लेटिनम है, प्लेटिनम, ठीक है, और यहाँ पे सोना है। तो किसका गलनांक जो है वो सर्वाधिक होता है? तो सर्वाधिक जो गलनांक होता है वो टंगस्टन का होता है। किसका होता है? टंगस्टन का होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, किस खनिज को मूर्खों का सोना कहते हैं? ठीक है, मूर्खों का सोना किसको कहते हैं? क्वार्ट्ज को, पायराइट को, मैग्नेटाइट को या फ्लोराइट को? ठीक है, किसको हम मूर्खों का सोना कहते हैं? तो मूर्खों का जो सोना होता है वो पायराइट होता है। क्या होता है? पायराइट होता है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे बी सी देखिए गड़बड़ हो गया है, ठीक है, यहाँ पे सी यानी पायराइट जो है वो सही है, ठीक है, पायराइट जो है वो सही है। नेक्स्ट देखते हैं अगला, निम्न में से कौन एक यौगिक नहीं है? यौगिक कौन सा नहीं है? Sodium chloride, carbon monoxide, iron, पानी। तो निम्न में से यौगिक कौन नहीं है? तो ये देखिए, ये भी यौगिक है, ये भी यौगिक है, ये भी यौगिक है, और आयरन क्या है? ये तत्व है। ये क्या है? तत्व है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? सी वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एकमात्र धातु का नाम जो जीवाणु रोधी होता है। जीवाणु रोधी कौन सी धातु होती है? सोडियम है, कॉपर है, आयरन है, एल्युमिनियम है। तो जीवाणु रोधी धातु कौन सी है? तो याद रखिएगा कॉपर जो है ऐसी धातु होती है जो जीवाणु रोधी होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कार्नस्टेन कॉपर और का एक मिश्र धातु है। किसका मिश्र धातु है ये आपको बताना है। एल्युमिनियम का है, टिन का है, निकिल का है कि आयरन का है? निकिल का है कि आयरन का है, ये आपको बताना है। तो देखिए जो कार्नस्टेटन है ये कॉपर और निकिल का मिश्र धातु होता है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन एक उपधातु नहीं है? कौन एक उपधातु नहीं है? बोरान है, कार्बन है, आर्सेनिक है, सिलिकॉन है। तो देखिए बोरान भी उपधातु है, आर्सेनिक भी है, सिलिकॉन भी है, कौन सा नहीं है? तो याद रखिएगा कार्बन नहीं है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन एलईडी अर्धचालक प्रौद्योगिकी में प्रयुक्त धातुओं में से है? किसका हम एलईडी को बनाने के लिए प्रयोग करते हैं ये आपको बताना है। लोहा का, कॉपर का, गैलियम का कि जिंक का? तो हम लोग एलईडी जो बनाते हैं उसमें हम किसका यूज करते हैं? गैलियम का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से किस खनिज अयस्क के रूप में कीसेराइट होता है, यानी कीसेराइट किससे संबंधित होता है ये आपको बताना है। कीसेराइट का संबंध किससे है? चांदी से है, मैग्नीशियम से है, पोटेशियम से है कि लोहा से है? तो कीसेराइट का जो संबंध होता है वो मैग्नीशियम से होता है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, विकल्पों की सूचीबद्ध धातुओं में से कौन सबसे कम प्रतिक्रियाशील है? कौन सबसे कम प्रतिक्रियाशील है ये आपको बताना है। कॉपर है, आयरन है, सोना है, मैग्नीशियम है। तो सबसे कम अभिक्रियाशील जो धातु है वो कौन सी है? सोना है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से मिश्र धातु की पहचान कीजिए जिससे सीसा एक घटक होता है। सीसा जिसका एक घटक होता है उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है, जिसका सीसा एक घटक है। एलनिको का, सोल्डर का, निकेल का या कार्नस्टेटन का। तो याद रखिएगा एलनिको, एलनिको का सीसा एक घटक होता है। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, धातुएं अन्य धातुओं से टकराने पर बजने की ध्वनि उत्पन्न करती हैं क्योंकि वे होती हैं। वो कैसी होती हैं? लचीली होती हैं, नमनीय होती हैं, ध्वन्यात्मक होती हैं या चमकीली होती हैं। तो धातुएं जो टकराती हैं वो ध्वनि देती हैं, उन्हें हम ध्वन्यात्मक धातु कहते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा सी जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कैलावेराइट नामक खनिज एक टेलुराइड खनिज है जिसमें शामिल होता है। जो कैलावेराइट खनिज है उसमें क्या शामिल होता है ये आपको बताना है, ठीक है, उसमें क्या शामिल होता है ये आपको बताना है। जस्ता, सोना, चांदी, तांबा। तो इसमें क्या शामिल होता है? इसमें सोना शामिल होता है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही जाएगा? बी वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, खनिज कार्नोटाइट का एक महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? ठीक है, कार्नोटाइट का एक महत्वपूर्ण स्रोत क्या है ये आपको बताना है। ऑप्शन है तांबा, जस्ता, यूरेनियम, लोहा। तो जो खनिज कार्नोटाइट है उसका महत्वपूर्ण स्रोत है वो यूरेनियम है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, कांसा मिश्र धातु है, तांबे और किससे मिलकर बना होता है? टिन की, एल्युमिनियम की, चांदी की या निकिल की। तो कांसा जो होता है मिश्र धातु होती है जो कि टिन और तांबे से मिलकर बना होता है। ऑप्शन नंबर ए वाला आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, 18 कैरेट सोने में तांबा या चांदी जैसी अन्य धातुओं का कितना प्रतिशत मिलाया जाता है? 18 कैरेट जो सोना होता है उसमें तांबा या चांदी की कितने परसेंटेज को मिलाया जाता है? 18 को, 25 को, 2% को, 5% को। जो 18 कैरेट का सोना होता है उसमें याद रखिएगा उसमें दो चीजें होंगी, एक सोना होगा और दूसरा अन्य धातु होगी।
तो जो सोना होगा वो 75 परसेंट होगा और अन्य धातु जो होती है वो कितनी होती है? 25 परसेंट। अन्य धातु में या तो उसमें तांबा रहेगा या तो उसमें चांदी रहेगा, ये दो चीजें मिलाई जाएंगी। जैसे 18 कैरेट का कोई अगर सोना देता है आपको तो 75 परसेंट सोना रहेगा और 25 परसेंट या तो तांबा रहेगा या फिर क्या रहेगा, चांदी रहेगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, कह रहा है एप्सम का औद्योगिक नाम क्या है? एप्सम, जिप्सम नहीं, एप्सम। यहां पे अगर जिप्सम दिया रहता तो जिप्सम का नाम होता है कैल्शियम सल्फेट, और एप्सम जो होता है, एप्सम को क्या कहते हैं? Magnesium sulphate, ferrous sulphate, lead oxide या लेड परऑक्साइड। तो जो एप्सम होता है, एप्सम का नाम होता है मैग्नीशियम सल्फेट। ऑप्शन नंबर कौन सा सही जाएगा? ए वाला आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं इकतालीस नंबर का क्वेश्चन, एल्युमिनियम के सबसे महत्वपूर्ण अयस्क का नाम क्या है? एल्युमिनियम का जो सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है उसका नाम क्या है? बॉक्साइट है, कैलासाइट है, कैलामाइन है या गैलेना है? तो एल्युमिनियम का जो सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है उसका नाम है बॉक्साइट। क्या नाम है? बॉक्साइट। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ए वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, बर्तन बनाने के लिए कौन सी निम्नलिखित मिश्र धातु का इस्तेमाल नहीं किया जाता है? किसका इस्तेमाल हम लोग नहीं करते हैं खाना, सॉरी बर्तन बनाने के लिए? पीतल का, सोल्डर का, ड्यूरोलोमिन का, जर्मन सिल्वर का। तो बर्तन बनाने के लिए हम लोग सोल्डर का यूज नहीं करते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा सही जाएगा? बी वाला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। पीतल का, ड्यूरोलुमिन का और जर्मन सिल्वर का हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, पारद मिश्रण या अमलगम कहलाने के लिए किसी मिश्र धातु में निम्नलिखित में से किसका होना आवश्यक है? तो जो पारद धातु होती है या अमलगम जो होता है उसके लिए कौन जरूरी होता है? चांदी है, कोबाल्ट है, निकिल है, पारा है। तो अमलगम जो होता है उसके लिए किसका यूज होता है? पारा का यूज होता है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों का एक युग्म है? कोयला और मृदा, वायु और सूर्य का प्रकाश, जल और पेट्रोलियम, वन्य जीव और खनिज। तो निम्नलिखित में से समाप्त होने वाला जो प्राकृतिक संसाधन है वो वन्य जीव और खनिज है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एक मिश्र धातु क्या होता है? एक तत्व होता है, एक यौगिक होता है, एक समांगी मिश्रण होता है, एक विषमांगी मिश्रण होता है। तो एक मिश्र धातु जो होता है ये एक मिश्रण होता है और वो किस प्रकार का मिश्रण होता है? समांगी मिश्रण होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं छियालीसवां क्वेश्चन, धातुओं के पतले तार खींचे जाने के गुण को क्या कहते हैं? धातुओं से पतले तारों को खींचा जाता है, इस गुण को क्या कहते हैं ये आपको बताना है। इस गुण को क्या कहते हैं ये आपको बताना है। तन्यता कहते हैं, आघात वर्धनीयता कहते हैं, प्रबलता कहते हैं कि चालकता कहते हैं। तो धातुओं के पतले तार जो खींचे जाते हैं उसके गुण को क्या कहते हैं? तो उसके गुण को तन्यता कहते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, सामान्यतः अधातुएं चमकीली नहीं होती, कौन सी अधातु चमकीली है? नॉर्मली अगर हम लोग बात करें तो जो अधातु होता है वो चमकीला नहीं होता है। कौन सा अधातु चमकीला होता है ये आपको बताना है। सल्फर है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, आयोडीन है। तो आयोडीन एक अधातु है जो चमकीला होता है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। और ये धातु जो होता है वो ठोस अवस्था में होता है। किस अवस्था में होता है? ठोस अवस्था में पाया जाता है। यह अधातु जो है ये किस अवस्था में होता है? ठोस अवस्था में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? डी वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी धातुएं गलित अवस्था में उनके क्लोराइडों के विद्युत अपघटन से प्राप्त होती हैं? कौन सी धातु जो है वो गलित अवस्था में क्लोराइड के विद्युत अपघटन से प्राप्त होती है? सोडियम, कैल्शियम, आयरन, कॉपर। अब पूछ रहा है, ऑप्शन पूछ रहा है कि कौन सा सही होगा, कि पहला और चौथा, तीसरा और चौथा, पहला और तीसरा और पहला और दूसरा। कि कौन सी धातुएं जो हैं वो गलित अवस्था में उनके क्लोराइड के विद्युत अपघटन से प्राप्त होती है। तो विद्युत अपघटन से देखिए सोडियम प्राप्त होता है क्लोराइड के विद्युत अपघटन से, और जो दूसरी धातु है वो कैल्शियम प्राप्त होता है। कौन सी धातु प्राप्त होती है? कैल्शियम प्राप्त होता है। यानी पहला और दूसरा वाला ऑप्शन जो है वो राइट हो जाएगा, सोडियम और कैल्शियम। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा इसमें? डी वाला ऑप्शन आपका देखिए सही हो जाएगा, पहला और दूसरा, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से धावन सोडा के उपयोग नहीं है? धावन सोडा के उपयोग कौन से नहीं है? कांच, साबुन और कागज के निर्माण में, सोडा एसिड अग्निशामक में, जल की स्थायी कठोरता को दूर करने में। अब यहाँ पे कूट दिया है कि केवल दो, केवल सॉरी केवल तीन, केवल दो, एक और तीन, केवल एक। अब पूछ रहा है कि, कि इसमें किसका उपयोग नहीं किया जाता है, मतलब धावन सोडा का उपयोग नहीं किया जाता है किस रूप में। तो देखिए कांच, साबुन और कागज के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है, विनिर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। सोडा एसिड अग्निशामक यंत्रों में इसका यूज नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा गलत है? ऑप्शन नंबर सेकंड आपका क्या है? गलत है। तो यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि सोडा जो है वो एसिड अग्निशामक यंत्रों में यूज नहीं किया जाता है, धावन सोडा।
निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु में मरकरी उसके एक अवयव के रूप में होती है? ठीक है, मरकरी जो है वो अवयव अवयव के रूप में होती है। ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, पचासवां क्वेश्चन। तो कह रहा है कि इनमें कौन सा मिश्र धातु में जो मरकरी है वो उसके कंपोनेंट के रूप में होता है? स्टेनलेस स्टील में, एलनिको में, सोल्डर में, जिंक अमलगम में। तो किसमें होता है ये आपको बताना है। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्योंकि मरकरी का जो अयस्क है वो क्या होता है, अमलगम होता है। अमलगम, अमलगम से ही मरकरी या पारा जो है वो प्राप्त किया जाता है। तो आज का ये जो सेशन था ये 50 क्वेश्चन का, ये यहीं पे समाप्त होता है। हम लोग कल फिर मिलेंगे फिर से 50 क्वेश्चन की सीरीज के साथ। तब तक के लिए सभी लोग देखते रहिए exam tarkash को। सभी लोगों का धन्यवाद, सभी लोगों को नमस्कार। That's it.